आज हम जानेंगे बैलून को चम्मच की मदद से कैसे फुलाएँ, प्लास्टिक को हमने जूते क्यों पहना रखे हैं। अगर आपके घर में भी जुराब बार बार गुम हो जाते हैं तो ये वाला वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए। आज के बाद आपके कभी भी जुराब नहीं घूमने वाले हैं और ऐसे कमाल के हैक जो आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाले हैं। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो। पहला स्कूल टेप मेरा ग्लव्स से जुड़ा हुआ है। जैसे कि विंटर सीजन चल रहा है, ये ग्लव्स हर घर में पहने जाते हैं। सुबह हमें कहीं बाहर जाना हो स्कूटी या बाइक वगैरह पे तो ये ग्लव्स पहनना बहुत जरूरी है, नहीं तो हमारे हाथों में बहुत ज्यादा ठंडक लग जाती है, जिसकी वजह से सर्दी खांसी हो जाती है। तो हमने क्या करना है, इन ग्लव्स को घर पे बैठे बैठे ही हम सुखाएँगे बिना धूप के। बहुत ही आसान सा ट्रिक मैं आज बताने वाली हूँ आपको। तो आपके ग्लव्स भी धोने के बाद में इनसाइड अंदर की तरफ गीले रह जाते होंगे, तो ये ट्रिक आपको जरूर अपनाना चाहिए, ग्लव्स बढ़िया से सूख जाएँगे। आपके पास टिश्यू पेपर हो, न्यूज़ पेपर हो या नॉर्मल कोई सा भी पेपर हो, आप ले सकते हैं। आपने इनकी इस तरीके से बॉल्स बनानी है और इन बॉल्स को ग्लव्स के अंदर डाल देना है। अगर फिंगर वाली जगह पे भी ग्लव्स गीला है तो वहां पे भी आप इस तरीके से इसको डाल दीजिए। दो मिनट या तीन मिनट के अंदर ही आप देखेंगे जितना भी इसके अंदर का मॉइस्चर है वो पेपर अपने अंदर ले लेगा। अगर बहुत ज्यादा ये गीला है तो यहाँ पर आप पेपर चेंज भी कर सकते हैं। वैसे तो एक ही बार में ये सूख जाते हैं। इसके बाद में यहाँ पर हमने फिर से पेपर लेना है, ग्लव्स को अच्छे से कवर कर लेना है, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ। इसके बाद में चलते हैं हम गैस की तरफ। तो गैस पे जो कुकर रखा होता है जिसमें हम कुछ भी पकाएं पंद्रह से बीस मिनट तक ये ठंडा नहीं होता है, काफी ज्यादा गर्म होता है। इसी कुकर का हमने यूज करना है। पेपर का जरूर यूज करना है क्योंकि वुलन वाले ग्लव्स हैं तो ये जल सकते हैं या चिपक सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से पेपर की मदद से आपने इन्हें सुखाना है। आप चाहते हैं यहाँ पे तो सिल्वर फॉइल पेपर का यूज कर सकते हैं, उससे भी ये बहुत अच्छे से सूख जाते हैं। ये ट्रिक आप सॉक्स के लिए भी यूज कर सकते हैं क्योंकि इन चीजों के बिना हमारा काम बिल्कुल नहीं चलता है। स्पेशल विंटर सीजन में इन्हें पहनना बहुत ज्यादा जरूरी है, तो बहुत ज्यादा हमें ठंडक लगती है। I hope trick आपको पसंद आती है। इस तरीके से आप जुराब और अपने हाथ के जो ग्लव्स है, स्पेशली जो वुलन्स वाले हैं, इनको आप सुखा सकते हैं। ट्रिक बहुत ही यूजफुल है, जरूर यूज करके देखिएगा। हाथों हाथ अपने ग्लव्स और सॉक्स को सुखा सकते हैं और आप पहन भी सकते हैं। ये ट्रिक बच्चों के लिए बहुत ज्यादा यूजफुल है क्योंकि बच्चों को हम इनके बिना बिल्कुल नहीं रख सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगले यूजफुल टिप में यहाँ हम चम्मच की मदद से बैलून को फुलाने वाले हैं। तो जब भी हम बैलून को फुलाते हैं तो आपने देखा होगा कि हमें इसमें एक नोट जरूर लगाना होता है। बिना नोट लगाए ये अटकता नहीं है। ज्यादातर हम लोग क्या करते हैं, फिंगर की मदद से कुछ इस तरीके से इसमें नोट लगाने की कोशिश करते हैं और इसी तरीके से हम लगाते भी हैं। पर क्या होता है, हमारी फिंगर ना बीच में अटक के रह जाती है, जिसकी वजह से हमें ज्यादा मेहनत करनी होती है। पर जो ट्रिक मैं आपको बताने वाली हूँ, इससे आपकी जो फिंगर है बिल्कुल भी अटकने वाली नहीं है और एक ही बार में अच्छे से बढ़िया से बैलून भी फूल जाएगा। तो देखिए, फिंगर ना यूज करते हुए आप यूज करेंगे चम्मच का। इस तरीके से चम्मच को आपने इसमें अटकाना है और उसके बाद में नोट लगाना है। चम्मच बहुत आसानी से बाहर आ जाती है, इसलिए आप आसानी से इस तरीके से बलून में नोट लगा सकते हैं।
अगर आप चम्मच का यूज़ नहीं करना चाहते तो कोई सा भी ऐसा टूल ले सकते हैं जो कि तीखा ना हो, नहीं तो बैलून फट जाएगा और उसके बाद में बैलून खराब हो जाएगा। चम्मच मैंने ठीक लगा मुझे तो मैंने यहाँ पे चम्मच का यूज़ किया है और इस तरीके से नोट लगाने के बाद में हल्के से बस चम्मच को आपने खींचना है। आसानी से अब ऐसे नोट लग जाएगा, आप बैलून फुलाना बच्चों का खेल हो गया है। ये बच्चों को ये ट्रिक ज़रूर बताइएगा क्योंकि बच्चों को अक्सर प्रॉब्लम होती है और बार बार जब उन्हें नोट लगाना होता है तो हमारे पास आते हैं क्योंकि उनसे नोट लगता नहीं है क्योंकि फिंगर फंस जाती है। I hope trick आपको पसंद आती है और आप इसे ज़रूर यूज़ करके देखेंगे। ठंड का सीज़न चल रहा है और हर घर में ना जूते ज़रूर पहने जाते हैं। जब गंदे होते हैं तो हम इन्हें धो देते हैं, धूप निकलती नहीं है, ये सूखने का नाम नहीं लेते हैं और इसे हम सुखाएँ कैसे? तो आपके घर में ये जो पॉलिथीन बैग होंगे ज़रूर इसी का आपने यूज़ करना है। इसके हैंडल में इन दोनों हिस्से को इस तरीके से अटका देना है, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। इसके बाद देखेंगे आप ये जूता बहुत जल्दी से सूख जाएगा क्योंकि जितना भी पानी है वो ड्रेन हो जाएगा। ये ट्रिक बहुत यूजफुल है स्पेशल विंटर और बारिश के सीज़न में। आपको कुछ और यूज़ करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। किसी कील वगैरह पे हैंग करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। एक एक बूंद पानी बाहर आ जाएगा और ना धूप होते हुए भी आपके जूते रात भर में बढ़िया से सूख जाएँगे। ट्रिक यूजफुल है, ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। हमारे घर में ना बहुत सारे बेडशीट वगैरह होते हैं, कंबल वगैरह होते हैं, यानी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जो कि हम रखे रखते हैं, सोचते हैं कि बाद में यूज़ करेंगे। जब हम इन्हें अच्छे से ऑर्गेनाइज करके नहीं रखते हैं तो ये चीज़ें ना मैसी हो जाती है, धूल मिट्टी अलग लगती है और अगर फंगस वगैरह लग जाए या किसी तरीके से इसमें बैक्टीरिया आ जाए तो ये और सिरदर्द हो जाती है। फिर से हमने इसे धूप में लगाना होता है, फिर से हमें इसे ऑर्गेनाइज करना होता है। तो ये सब झंझट ना हो, इसके लिए मैं ट्रिक आपको बता रही हूँ। इससे अच्छे से ये ऑर्गेनाइज रहेंगे और देखने में भी बढ़िया लगेंगे। हमारे घर में तकिए का कवर ज़रूर होता है। मेरे पास भी कुछ तकिए के कवर है जो कि सिंगल सिंगल ही बचे हुए और काफ़ी पुराने हो चुके हैं, जिसका हम ज़्यादातर यूज़ नहीं करते हैं। तो कभी भी इन्हें गलती से मत फेंकिएगा, ये बहुत ज़्यादा यूज़ आ सकते हैं। तो मेरे पास जितने भी सिंगल तकिए के कवर है, इसी का मैं यूज़ करके आपको बता रही हूँ, क्योंकि यूँ भी हमारे पास रखे होते हैं तो इसी का हमने यूज़ करना है। तो आपके घर में बेडशीट हो, तकिया कवर हो, पर्दे हो, जो कि आप एक्स्ट्रा में रखे रखे होते हैं कभी नेक्स्ट टाइम यूज़ करने के लिए तो उन्हें आप इस तरीके से अच्छे से ऑर्गेनाइज करके इसमें रख सकते हैं। बस इसका फोल्डिंग ना आपने तकिए के बराबर करना है या तकिए से थोड़ा सा एक दो इंच छोटा करना है, ताकि ये तकिए के कवर में बहुत अच्छे से अंदर चला जाए। आपको अलग से कोई एक्स्ट्रा कवर खरीदने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस घर में पुराने रखे हुए इन तकिए कवर का बहुत बढ़िया से यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए, देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। आप चाहे तो इसमें सिर रख के थोड़ी देर आराम भी कर सकते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं कर पाएँगे क्योंकि थोड़ा सा ये हार्ड होता है। अगर सॉफ्ट वाले कंबल आप इसके अंदर डाल रहे हैं तो आराम से आप इसे तकिए के कवर की तरह या तकिए की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही यूजफुल हैक है, ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। आप इसे पलंग में रख लीजिए, अलमीरा में रख लीजिए, देखने में भी सुंदर लगेंगे और आपका जो सामान है इसके अंदर जो भी बेडशीट वगैरह, पर्दा वगैरह आपने रखा है, अच्छे से ऑर्गेनाइज रहेगा, धूल मिट्टी बिल्कुल नहीं लगेगी, ना ही किसी तरह की फंगस लगेगी इसमें। I hope trick आपको पसंद आता है, आप इसे ज़रूर करना चाहेंगे। मैं भी आपको दिखा रही हूँ, जितने भी तकिया वगैरह है, मैंने अभी इनको सिला नहीं है, जितने भी बेडशीट वगैरह है, कंबल वगैरह है, सब मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं ताकि नेक्स्ट टाइम ये मुझे आसानी से मिल जाए।
आई होप ये ट्रिक आपको ज़रूर पसंद आएगी और आप इसे ज़रूर करना चाहेंगे क्योंकि हर घर में प्रॉब्लम फेस की जाती है। अगला यूजफुल हैक भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। हमारे घर में बड़े हो, छोटे हो, हम खुद ही क्यों ना हो, जुराब बहुत ज़्यादा पहनने में यूज़ होते हैं। इन जुराब का पेयर अगर गुम हो जाए तो ये हमारे किसी काम नहीं आते हैं। जुराब के पैर ना गुम हो, इसके लिए मैं ट्रिक बताने वाली हूँ, जिसके बाद में आपकी जुराब कभी भी गुम नहीं होने वाले हैं। आप जल्दीबाजी में ये काम करें या ऐसे ही आराम से बैठकर करें, तब भी आपकी जुराब बिल्कुल नहीं खोने वाले हैं। मेरे साथ ही बहुत बार हो चुका है कि बच्चे की जुराब ना गुम हो जाते हैं, क्योंकि हम बड़े हैं तो खुद तो संभाल के रख लेते हैं, पर बच्चे बिल्कुल नहीं रखते हैं। तो क्या करना है, आपने बच्चों को भी ट्रिक बताना है और आपने खुद भी इसे अपनाना है। एक जुराब को इस तरीके से आपने फोल्ड कर लेना है और दूसरे जुराब के अंदर कुछ इस तरीके से डाल देना है। यहाँ पे जितने भी जुराब है मैंने इनको क्लीन किया है, इसके बाद मैं ये ट्रिक आपको बता रही हूँ। अगर आप जल्दीबाजी में है तब दूसरा ट्रिक है, उसे भी आप ध्यान से देखिएगा। तो मैंने यहाँ पर एक जुराब को फोल्ड किया है, दूसरे जुराब के अंदर कुछ इस तरीके से डाल दिया है। जुराब को हल्के हल्के से हमने गोल गोल फोल्ड करना है और ऊपर की तरफ़ आपने देखा होगा यहाँ पे हल्का सा रबड़ ज़रूर लगा होता है। बस इस तरीके से इसे फोल्ड कर दीजिए, बहुत आसानी से फोल्डिंग हो जाएगी। तो ये ट्रिक तो है हमारे बड़ों के लिए, क्योंकि हम इस तरीके से जुराब को आसानी से रख सकते हैं। अगर घर में छोटे बच्चे हैं या बड़े बच्चे भी हैं जो कि अपना सामान को ठीक से व्यवस्थित नहीं करके रखते हैं तो उनके लिए भी ट्रिक है। तो यहाँ पर मैंने बड़ों के लिए ट्रिक आपको बताया है। अगर आप बड़े हैं या बड़े घर में कोई मेंबर है जिनके भी जुराब बार बार गुम हो रहे हैं तो उन्हें आप ये ट्रिक जरूर बताइएगा। इस तरीके से वो अपने जुराब को आराम से संभाल के रख सकते हैं। बहुत छोटी सी फोल्डिंग बैठती है, आप इसे कम से कम जगह में भी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। बढ़िया दिखने में लगता है, जैसे कि आपको दिखा भी रही हूँ। दूसरे तरीके में क्या करना है, हमने दो जुराब लेना है। अगर आप ये बाहर से आ रहे हैं तब जूते में से जुराब निकाल के रख रहे हैं या धोने के लिए ही आप जुराब क्यों ना रख रहे हो, कितनी ही जल्दीबाजी में क्यों ना हो, बस कुछ नहीं करना है, जुराब लेना है, दूसरे जुराब के अंदर कुछ इस तरीके से डाल देना है, बस इतना सही काम करना है और कुछ नहीं करना है। आप बच्चों को ये जरूर बताइएगा अगर आप बड़े हैं तब भी। जुराब निकाल के कभी भी सिंगल सिंगल नहीं फेंक देना है, बस एक के अंदर कुछ इस तरीके से डाल दीजिए। अगर एक जुराब भी मिल गया ना तो दूसरा जुराब आपको उसके अंदर ही मिल जाएगा। बिल्कुल भी आपका जुराब कभी भी गुम नहीं होने वाला है। तो दो तरीके मैंने आपको बताए हैं, जो आपको अच्छा लगता है वो आप कर सकते हैं। पहले वाला तरीका ज्यादा बेटर है क्योंकि इससे बहुत कम फोल्डिंग बनती है और ये देखने में भी काफी सुंदर लगता है और कम से कम जगह में काफी सारे जुराब आ जाएंगे। ट्रिक आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बहुत ही यूजफुल हैक है तो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगली ऐसी यूजफुल वीडियो में जो आपके घर और किचन के काम को आसान बनाए। देखने के लिए धन्यवाद।